दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सॉल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है छः अप्रैल और स्टार्ट करते हैं आज के current affairs. उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको मॉर्निंग में डेली current affairs वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दें, प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखें, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और मैं एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको बताऊंगा क्वेश्चन से रिलेटेड, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें और लास्ट में क्विज है जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने किस देश के गृह युद्ध से अमेरिका को अलग करने के पक्ष में मतदान किया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी यमन, ठीक है। देखो दोस्तों, हाल ही में अमेरिका के हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव ने यमन के गृह युद्ध से अमेरिका को अलग करने के पक्ष में मतदान किया है और अमेरिका को यमन जो है गृह युद्ध के बाहर निकालने के पक्ष में दो सौ सैंतालीस मत पड़े, जबकि इसके विरोध में एक सौ पचहत्तर मत पड़े हैं, ठीक है। याद रखेंगे यमन के साथ, ठीक है, यमन। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, एशियाई विकास बैंक ने व्यापक आर्थिक चुनौतियों का हवाला देते हुए पाकिस्तान की वृद्धि दर वित्त वर्ष दो हज़ार अठारह में 5.2 परसेंट से गिरकर दो हज़ार उन्नीस में कितना होने का अनुमान लगाया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों 3.9, ठीक है, 3.9 परसेंट। देखिए दोस्तों, एशियाई विकास बैंक ने व्यापक आर्थिक चुनौतियों का हवाला देते हुए कहा है कि पाकिस्तान की वृद्धि दर वित्त 2018 में 5.2 परसेंट से गिरकर कितनी हो जाएगी, 2019 में 3.9 परसेंट पर आ जाने का जिसमें अनुमान है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे बात हो रही है एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी एशियाई विकास बैंक की, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो आप याद रखेंगे। एशियाई विकास बैंक की स्थापना सबसे पहले पूछा जाता है कब हुई थी, 19 दिसंबर 1966 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है।
याद रखेंगे। साथ ही साथ इसका जो वर्तमान दोस्तों हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मनीला, फिलीपींस में, ठीक है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है एशियन विकास बैंक के वर्तमान में? ताकेहिको नकाओ। कौन है? ताकेहिको नकाओ, ठीक है, ताकेहिको नकाओ, ये आप याद रखेंगे। ये प्रेसिडेंट है। स्थापना 1966 में हुई थी। मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। वैज्ञानिकों ने हाल ही में स्टीफन हॉकिंग के किस सिद्धांत को मानने से इनकार किया है? डार्क मैटर, ठीक है। ये दोस्तों वैज्ञानिकों ने हाल ही में स्टीफन हॉकिंग के डार्क मैटर, डार्क मैटर क्या है? डार्क मैटर के स्रोत को बताने वाले उनके सिद्धांत को नकार दिया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, हाल ही में बी आई एस और किस आई I T ने मानकीकरण तथा अनुरूपता मूल्यांकन के लिए एम ओ यू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आई I T Delhi ने, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने भारत की किस दवा कंपनी को जापान की दवा कंपनी दाइची सेंको के बकाया चार हज़ार करोड़ रुपए देने के लिए चेताया है? रैनबैक्सी, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, रैनबैक्सी के पूर्व प्रमोटर मलविंदर और शिविंदर सिंह ने जापान की दवा कंपनी सैंक्यो दाइची सैंक्यो के चार हज़ार करोड़ रुपए की बकाया राशि न चुकाई तो उन्हें जेल भी भेज दिया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फीफा द्वारा चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को जारी विश्व रैंकिंग में किस देश को एक सौ एकवां स्थान प्राप्त हुआ है? इंडिया को मिला ये, भारत को। फीफा को, फीफा द्वारा जो दोस्तों चार अप्रैल को जारी विश्व रैंकिंग में भारत को एक सौ एकवां स्थान प्राप्त हुआ है, वन जीरो वन, ठीक है। भारतीय टीम के इसमें कुल अंक बारह सौ उन्नीस हैं और वह एशियाई देशों में अठारहवें स्थान पर है। देखिए अब यहाँ पे फीफा की बात हो रही है तो फीफा से रिलेटेड आपको बता दें, फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association, ठीक है। फीफा की स्थापना कब हुई थी? इक्कीस मई उन्नीस सौ चार को। हेडक्वार्टर जरूर याद रखेंगे इसका। फीफा का हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। कहाँ है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। प्रेसिडेंट याद रखेंगे, फीफा के वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो, ठीक है। ज्ञानी इन्फेंटिनो वर्तमान में फीफा के प्रेसिडेंट हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, भारतीय सेना ने हाल ही में द्वितीय विश्व युद्ध में इस्तेमाल किए गए अमेरिकी वायुसेना के एक विमान का मलबा किस राज्य में खोजा है? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन ए, ठीक है। देखिए दोस्तों भारतीय सेना के बारह सदस्यीय गश्ती दल ने पुलिस के साथ मिलकर तीस मार्च को अरुणाचल प्रदेश के रोइंग जिले में अमेरिका वायुसेना के एक विमान मलबा खोज निकाला जो द्वितीय विश्व युद्ध के समय का है, ठीक है। क्वेश्चन एट्थ है, किस देश की सरकार ने उत्तर पूर्वी तट के पाँच शहरों और काउंटी में बड़े पैमाने पर लगी आग को पाँच अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को राष्ट्रीय आपदा की स्थिति घोषित की है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका दक्षिण कोरिया, ठीक है, ऑप्शन बी। दक्षिण कोरिया गवर्नमेंट ने दोस्तों उत्तर पूर्वी तट के पाँच शहरों, काउंटी और में बड़े पैमाने पर लगी आग को पाँच अप्रैल को राष्ट्रीय आपदा की स्थिति घोषित की है, ठीक है। क्वेश्चन नाइन्थ है, जम्मू कश्मीर के पुलवामा हमले के बाद प्रशासन ने बारामूला से उधमपुर तक राष्ट्रीय राजमार्ग पर इकतीस मई तक प्रत्येक हफ्ते में नागरिक यातायात को कितने दिन बंद करने का फैसला किया है? दो दिन, ठीक है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, भारत ने किस देश के साथ लिथियम के विकास एवं औद्योगिक उपयोग हेतु एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? बोलीविया के साथ, ठीक है। देखिए दोस्तों, भारत और बोलीविया ने लिथियम के विकास और औद्योगिक उपयोग के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जो बिजली के वाहनों और सेल फोन को बिजली देने के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये था। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है हमारा, सॉरी कल का आंसर क्या है हमारा। कल लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, कौन सा शहर विश्व में सबसे पहले फाइव जी नेटवर्क लॉन्च कर रहा है? दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया लॉन्च किया है, ठीक है। अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल क्या है हमारा। आज का सवाल है लोकसभा 2019 के लिए जम्मू कश्मीर चुनाव का ब्रांड विभाग का ब्रांड एम्बेसडर कौन होगा? लोकसभा चुनाव 2019 के लिए जम्मू कश्मीर चुनाव विभाग का ब्रांड एम्बेसडर कौन होगा? आज का क्वेश्चन है ये। फटाफट इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें, पढ़ाई करते रहें। जय हिंद, जय भारत।